हाजिर हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ में, जो कि बहुत ही डिसेंट और डिलीशियस बैंगन की सब्ज़ी होगी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी, स्पाइसी और मसालेदार होगी। तो फ्रेंड्स, कैसे बनाते हैं, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम बैंगन लिया, उन्हें अच्छे से धो करके छील लेंगे। आपको भी इसी तरीके से छील लेना है। तो फ्रेंड्स, इसमें ख़ास बात क्या है, ये इसमें ख़ास बात है, ये मैंने कहा था अभी आपको कि ये मसालेदार है। जी हाँ, बिल्कुल मसालेदार है ये, और बिना लहसुन और बिना प्याज और बिना टमाटर के मैं बनाऊंगी मसालेदार begun fry. तो फ्रेंड्स, आपने ग्रेवी वाले बैंगन तो कितनी बार खाए होंगे, मसाले वाले ग्रेवी से जो बने हुए हैं, एक बार इस तरीके से खाएं, खाएंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। इस तरीके से बनाएंगे और खाएंगे। I hope कि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए। तो फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, हम अपने बैंगन को तीनों को इसी तर प्रकार से कट कर लेंगे लटाव में। तो मैंने लटाव में ये बैंगन कट कर लिए हैं। अब चलिए मसाला तैयार कर लेती हूँ मैं, इसमें जो जो मसाले डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने मिर्च पाउडर ऐड किया है, मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है, मैंने गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। तो तीनों को मैंने सेम मात्रा में ऐड कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे मैगी मसाला पाउडर ले रही हूँ, सेम मात्रा में ऐड किया है। ये मैंने एक्स्ट्रा मात्रा में ऐड किया है धनिया धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डबल रखना है आपको। ये देखिए मैंने नमक ऐड किया है, नमक भी थोड़ा तीखा ज़्यादा रखना है। तो ये मैंने ब्लैक चिली पाउडर यानी कि काली मिर्च ली है। काली मिर्च का भी मात्रा बहुत कम रखनी है आपको। और मैंने ये सरसों का ऑयल ऐड किया है ए वन टीस्पून। वो इसलिए किया है क्योंकि जो मसाले हैं ये सब अच्छे से मिक्स हो जाएं, बैंगन पर अच्छे से टॉपिंग हो, टॉपिंग हो जाए इन सब मसालों की। तो जब अच्छे से बैंगन पर लग जाएंगे तो इसका जो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर निकल के आता है। तो फ्रेंड्स देखिए, अब मैं क्या करूँगी, इन सभी बैंगन पे अपने इनको अच्छे से लगा लूँगी, अच्छे से टॉपिंग कर लूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत ही अच्छे से लगाना है, थोड़ा-थोड़ा मसाला हाथ से लेकर के इस तरीके से लगाना है हर एक लटाव पे। तो इसकी एक एक लटाव पे इस, इस तरीके से मसाला लगा लेंगे ना हम, कि लगाने के बाद इसे पाँच मिनट रख देंगे कि खाने में जब आप खाएंगे ना इसे फ्राई करके तो बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगेगा। आप यकीन नहीं मानेंगे कि इतनी टेस्टी इसकी सब्ज़ी बनती है। और उन लोगों के लिए बेस्ट है जिनके, जिनकी फैमिली में लहसुन और प्याज का यूज नहीं होता, उनके लिए तो बेस्ट रेसिपी है। आप इस तरीके से बनाएंगे तो लहसुन प्याज की जो बैंगन की सब्ज़ी होती है उसे भूल जाएंगे। तो ये ऐसी एक सब्ज़ी है। अब हम ये दस मिनट के लिए रख देते हैं। दस मिनट के बाद दस मिनट के बाद हम क्या कर रहे हैं, हमने फ्राई पैन लिया, उसमें ऑयल ऐड कर दिया, मस्टर्ड ऑयल। फ्रेंड्स इसमें क्या करेंगे, दो तीन काली मिर्च और हल्का सा जीरा ऐड करेंगे। जब ऑयल हॉट हो जाएगा तब उसके बाद।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये दस मिनट हो चुकी हैं, आप देख सकते हो। मैंने अब इसमें काली मिर्च ली थी दो तीन और मैंने जीरा लिया था आधी चम्मच। तो फ्रेंड्स, जीरे को काला नहीं होने देंगे, ध्यान रखेंगे। हमारा हो ऑयल हो चुका है, हम एक एक बैंगन करके इसमें फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। सारी लटाएँ फैला करके फ्राई करेंगे हम बहुत ही अच्छे से। खाने में बहुत ही लाजवाब और टेस्टी होते हैं। एक बार ज़रूर बनाएँ और फिर कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर आप बनाएँ तो कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हम क्या करेंगे, पाँच मिनट तो तक तो हमें ऐसे ही पकाने हैं, बिल्कुल सिम गैस पर। पाँच मिनट बाद हमें इसे पलट देना है, फिर पाँच मिनट पकाने हैं। तो टोटली दस मिनट हमें अलट पलट के पकाना है, देखते रहना है कि ये जल ना रहे हो, बीच बीच में देखते रहना है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इन्हें पलट लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें ये लट लट पलटनी है, मतलब पकड़ के पलटनी है। अगर हम कलची से पलटेंगे तो थोड़ा ठीक से नहीं पलटी जाती, तो इसलिए हमने वो पीछे की जो होती है ना इनकी, वो पकड़ने की जो डंडी होती है वो काटी नहीं थी, तो उसमें से थोड़ी सी ही काटी थी। तो देखिए हमारे ना एक साइड से तो हो गए हैं बैंगन, दूसरी साइड से भी हम पलट रहे हैं ताकि वो भी अच्छे से हो जाएँ। तो यहाँ पे भी हम पाँच मिनट पकाएंगे। पाँच मिनट बाद देखिए हमारे बैंगन की रेसिपी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स देखिए आप देख ही सकते हैं कितने मसालेदार और कितने टेस्टी बने हैं ये। मेरे तो मुंह में अभी से पानी आ रहा है, कंट्रोल नहीं होता है। तो देखिए फ्रेंड्स देखने में भी कितने अच्छे आ रहे हैं। मैं आपको फाइनली लुक दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से हमारी जो सब्जी बनी है, इस तरीके से बनी है बैंगन मसाला बिना लहसुन प्याज के। तो कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी? अगर आपको हमारी ये सब्जी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thanks to watching my video. Happy रहें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। Thanks to all friends.